सद्दसार सिही ये सद्दसार जो सी है सी माने होता है शेर यानि लाइन मगर संसकारित भासा में इसके कैप पड़ाव आए और ये आते आते सिंग हो गया और सी से लेके सिंग तक का जो सफर है वो बड़ा मज़दार है भारत में जितने भी लोग अपने नाम के पीछे सिंग लिखते हैं दरसल वो सारे के सारे पुराने जो बुद्धिश्ट लोग या बौद्धिक लोग या जो धमिक लोग थे या जो धम को मानते थे और धमिकी प्रेक्टिस करते थे इरान से लेके और नीचे तक सिंगं भी उसी का पार्ट है सिंग भी उसी का पार्ट है सी भी उसी का पार्ट है मगर सिंग जैसे हिंदी में लिखा जाता है उसका आवाज जो आती है उसका जो प्रनाउंसियसन है जो चारण है वो सिंग का नहीं है बेसिकली हिंदी में लिखा जाता है से छोटी की मात्रा अंग की बिंदी और है ये होता है सिंह या सिंह क्योंकि ने की आवाज इसमें आती है और अंग इसमें यहंग इसमें कहीं नहीं आता पंजाबी में जो लिखा जाता है वो से, छोटी की मात्रा और घै करके लिखा जाता है और उपर बिंदी तो वहां लगबग थोड़ा सा ये सिंग करके ठीक है इंग्लिस में भी A-S-I-N-G-H लिखा जाता है तो ये सिंग करके लिखा जाता है मगर सिंग सब्द कैसे C से बना यानि जो C है उससे सिंग कैसे बना ये एक बहुत ही रोचक और मयदार सा किस्सा है या इसकी एक यात्रा है दरसल जो से और बड़ी की मातरा है C है उसको शेर बोलते हैं जो भग्णवान बुद्धे उनके जो दादा जी का नाम था C हनु हनु बोलते हैं जो को यानि ये जो हिस्सा होता है थोड़ी वाला इसको बोलते हैं हनु पाली के अंदर और C माने शेर शेर की जो होता है जवड़ा होता है वो बहुत खूबसुरत होता है और जो ऐसे जवड़े वाला होता है मनुस्से उसको सी हनू करके उपादी दी जाती है उनके दादा जी की थी और भगनवान बुद्ध के जो 32 लक्षणें अच्छे जिसमें उनको एक perfect man की या perfect human body की शेर जाती है उसमें एक लक्षण सी हनू भी है यानि शेर जैसी उनकी डाड़ी जो समभत है दादा जी के जीन से मिली होगा बाद में कुछ लोगों ने सी हनू को हनू और मन्तू से भी जोड़ा सी हनू मन्तू यानि सी हनू सी ही ठोड़ी वाले जैसे सी हनू मन्तू यह जो सी स भगवान बुद्ध आपने देखा होगा कि सीधे हाथ के सीधे हाथ पे करवट लेके और अपने हाथ को ऐसे करके और लेटते थे जमीन पे उसको बोलते थे सीन सहिया शेर भी ऐसे ही लेटता है तो सीन सहिया से यह सेर की सहिया यानि सेर की नीद बनी है भगवान बुद्ध तो 24 घंटे विपसना में रहते थे और वो सोते नहीं थे वो सिर्फ सरीर को आराम देने के लिए तागी सरीर रेपेर हो जाये उसको देने के लिए सरीर को स्थिर कर देते थे विपसना के थूर मगर वो हमेसा जागते रहते थे जो सुद्ध मनुस्य होता है उसको नींद की आवशक्ता नहीं होती जो सुद्ध मनुस्य होता है उसको नींद की आवशक्ता होती है इसलिए जो अच्छे और सुद्ध बच्चे होते हैं या जो लोग होते हैं वो दो-चार घंटे सोते हैं और फिर खेलना शुरू कर देते हैं ये अपना काम में लग जाते हैं और जो बहुत ज़्यादा पाप करम करते हैं जो बहुत ज़्यादा आशान्त रहते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा बीमारियां आशान्ती के वैसे हो गई हैं जिनके सॉफ् नाद, सी नाद को अगर हिंदी में या संस्काइट भासा में, जो बाद में भासा बनी है, उसको कहीं तो सिंग नाद बोला जाएगा, ऐसे करके जो सी नाद हो गया, या सी सार हो गया, सी सर सी सर का मतलब है सिंग जैसी आवाज, जिसको गरजना बोलते हैं, तो सी सर बोलते हैं इसको, सर माने तो स्वर होता है, स्वरा होता है, वौल होता है, अवाज होती है सी के साथ में सर लगा देंगे तो आधा से और से करके सिस सर करके बनेगा, तो उसको गरजना बोला जाता है एक आपने अपने पडोस में एक देश देखा होगा जिसका नाम है, आज की देट में तो उनको स्रीलंका बोलते है स्रीलंका नाम तो अब का नाम है जो बाद में पढ़ा है, basically उसका नाम है सीहल दीप सीहल दीप का मतलब है जहां शेर बहुत सारे रहते थे और वहां की भासा भी सीहली है यानि सीहली वहां की भासा है और सीहल वहां के लोगों को बोला जाता है ये ले और ले करके मिलता है सब्ध है जब अंग्रेजों ने कबजा किया था सीहल दीप पे तो उनको सीहल बोलने में दिक्कत होती थी तो वो इसको C-Lon बोला करते थे C-Lon और C-Lon को वो इंगलिस में C-E-Y करके लिखा करते थे यारी उनको C भी नहीं लिखना आता था तो वो C-Lon करके बोले जाता था आपने सिभाका या बिनाका टूद बुरूस की जो बिनाका पेश्ट की जो माला है जो अमीन श्यानी करके रेडियो में बहुत ज़्यादा आती थी प्राण लोग चानते हैं बिनाका गीत माला वो C-Lon से परसायत होती थी यानि कि वो स्री लंका से चलती थी रेडियो पे इंडिया से नहीं चलती थी इसलिए रेडियो सीलोन या रेडियो सीलोन बहुत ज़्यादा फेमस रेडियो था पाली के अंदर जो अबजेक्ट है और सब्जेक्ट है यानि कि जो दुतिय विवक्ति आती है उसके अंदर कोई भी सब्दो उसमें अंग लगता है जैसे सुधीर को अगर ऐसा बोलेंगे सुधीर को तो उसको एक सब्द है सुधीरंग बुद्ध को बुद्धंग राज है कोई तो राजजंग हो जाएगा अगर किसी का नाम पीटर है तो पीटरंग हो जाएगा किसी का नाम अगर Bill Clinton है तो Bill Clinton हो जाएगा तो ये अंग की आवाज लाश्ट में बिंदी से जुड़ जाती है यानि कि सबसे आखिर में बिंदी रहेगी वो शब्द के ब्लुकुल आखिर में आती है यहाँ से C का सिंग बना है बेसिकली जब इसको सिहंग बोला गया होगा जैसे सेर को तो सिहंग से है हट गया और बिंदी पीछे आ गई तो सी और अंग की बिंदी तो सिंग हो गया ये सिंग हो गया और सिंग का है बहुत ज़्यादा सालेंट होता चला गया मगर है लिखाई में आता चला गया इसलिए सिहंग की बजाए सिहंग हो गया सिहंग में और सिहंग में बिंदी का अंतर है कि बिंदी कहां लगती है बाद में जब संसकायद भासा आई और पाली लगबख खतम हो गई तो ये जो शब्द है यानि कि सिंग और सिंग सिंग का सिंग हो गया मगर बोला जाता है आज भी सिंग करके तो सिंग जब बोला जाएगा जब सह और बड़ी की मातरा और बिंदी होगी तो उसको सिंग बोलेंगे तो ऐसे सिहंग सिने और सिहंग करके ये सारे सब्द बने मगर बोलने में प्रणॉंसियसन में सिंग ही आवाज आती रही जबकि ये सिहंग आवाज है सिहंग में और सिंग में ज़्यादा अंतर नहीं है बोलने में अंतर इतने सालों में अब उस बात को आज धाई-जार साल हो गए, धाई-जार साल से उपर हो गए, तब पाली चला करती थी, तब इसको सीह बोला करते थे, सेर से तब इतने नहीं ड़ते थे, क्योंकि सेर की जो गर्जना है उसको सिंग में मिला दिया गया, सिंग और गर्जना करके तब इसको सिंग बोला करते हैं सिहंग या सी हो जैसे जो राहुल माता हैं यानि के जो राहुल की माता जी है जो भगमान बुद्ध की जो पहले पत्नी रही है और उनके जो पत्त रहें राहुल तो राहुल अपनी माता से पूछते हैं कि ये व्यक्ति कौन है जब भगम वहां कपिल वस्तु आते हैं और उस खुशी में लोग बड़े दिये जलाते हैं और दीपावली का उत्सप अब से आरम हो जाता है तब रहुल माता बताती हैं कि ये जो विक्तियों में जो चल रहे हैं नरों में जो सिंग की तरे चल रहे हैं वो तेरे पिता हैं तो नरसिमा बोला है नरसिमा या नरसिंग तो नरसिमा का मतलब है नर में सिंग से यानि नरों में जो सिंग से हैं या नरसिंग का मतलब है नरों में सिंग ऐसे करके बोला जाता है तो नरसिमा या नरसिहंग ऐसे करके वहां ये चीज़ें किलियर हो जाती हैं पुराना इसका सब्द सी ह और नया सब इसका सिंग है, सिने, सिना, सिंग, सिहंग और सिहंग, ये सब एक ही फैमली के हैं और एक ही बात है, इसलिए सारे जितने भी सिहंग हैं, जितने भी सिहंग हैं या सिंग हैं, या सिने हैं या सिना हैं, वो सारे के सारे बुद्धिष्ट और पाली के लोग रहे हैं धन्यवाद। कर बाली के रहे हैं तरहे हैं बाली के लोग सिर्णा अाल्यात। झाल, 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 झाल.